ये सिरफ पांच उंगली का खेल है आप सुनते होंगे CAA, NRC, NPR और सोचते होंगे ये खेल क्या है? इतने सब शब्द हैं, समझ नहीं आता वैसे बड़ा साधारन सा खेल है मैं आपको समझा देता हूँ ये सिरफ पांच उंगली का खेल है पांच उंगली की यात्रा समझ लीजिए ध्यान से समझिएगा और पिर समझाईएगा भी दूसरों को ये यात्रा शुरू होगी सबसे छोटी उंगली से बड़ा साधारन सा काम होगा अप्रेल के महीने में आपके घर कोई आएगा सरकारी करमचारी हो सकता है अभी वो कहां पैदा हुए थे कब पैदा हुए थे आधार कार्ड का नंबर मांगेंगे ड्राइविंग लाइसेंस मांगेंगे कोई प्रमान नहीं मांगेंगे उस वक्त आपको लगेगा छोटा सा मामला है ये छोटी उंगली का पहला कदम ये है NPR वाली छोटी सी उंगली फिर दूसरी उंगली ये D वाली उंगली है D क्यों? क्योंकि आपके घर से जब एक बार ले जाएंगे लिखके उसके बाद तहसीलदार के दफ्तर में किसी सरकारी दफ्तर के अंदर कुछ टाइम बाद हो सकता है कुछ बहीने बाद चुप चाप से उस लिस्ट का मुल्यांकन किया जाएगा और कोई सरकारी करमचारी उस लिस्ट में कुछ नामों के आगे D लिख देगा D का मतलब doubtful doubtful का मतलब संदेहास्पद जिस पर शक है किस बाद का शक है कि ये भारत के नागरिक दरसल है नहीं भाई कैसे फैसला होगा कानून में कहीं नहीं लिखा कैसे फैसला होगा हो सकता है आप अपने माता पिता कि I.U. नहीं बता पाएं हो कहां पैदा हुए है नहीं बता पाएं हो हो सकता है आधार कार्ड आपके नाम से इशू हो लेकिन आपके पास नंबर ना हो कुछ भी हो सकता है किसी भी आधार पे D लगा दिया जाएगा आपको पता भी नहीं लगेगा कोई आपसे पूछने भी नहीं आएगा और मामला तीसरी उंगली पर पहुँच जाएगा यह तीसरी और बड़ी उंगली है यह है NRC वाली उंगली जिन लोगों के नाम के आगे D लगा होगा समझ लीजे आपके महले में 500 लोग हैं 1000 लोग हैं उन में से 50 के नाम के आगे D लग गया उन 50 लोगों को चिठी आएगी पूरे परिवार में नहीं हो सकता है परिवार में बहु को चिठी आए बेटे को ना आए बाप के नाम चिठी आए पोते के नाम चिठी ना आए कुछ लोगों के नाम चिठी आएगी और उन्हें कहा जाएगा notice दिया जाएगा अब आप साबित कीजिए कि आप भारत के नागरिक हैं कैसे साबित करेंगे सरकार ने आज तक नहीं बता है हमारे पास सिरफ एक असाम का उधारने जहाँ पहले हुआ है नर्सी और वहां क्या हुआ था ना ना आधार कार्ड माना गया ना राशन कार्ड माना गया ना वोटर लिस्ट में नाम माना गया कहां नहीं ये सब नहीं चलेगा आप प्रमान लेके आईए कि आप कहां पैदा हुए थे आज से 30 साल पहले वोटर लिस्ट में आपका नाम था के नहीं था पुर्खों का नाम था के नहीं था, कोई संपत्ति का प्रमानपत्र लेके आए, साधारन लोग कहां से जुटाएंगे प्रमानपत्र, इसके आधार पे उनमें से कुछ लोगों ने जो आधार अपने प्रमानपत्र नहीं दे पाएंगे, उनका मामला चौथी उंगली पर पंद्रा लोग बच गए, उनको कहा जाएगा आपको आखरी मौका दिया जा रहा है, ये उंगली आखरी मौके के उनली है, आखरी मौका दिया जा रहा है, Foreigner Tribunal है, विदेशियों की अदालत है, अब उसमें जाके आप साबित कीजिए कि आप विदेशी है के नहीं है, अगर म आप दादा यहाँ पे 500 साल से 1000 साल से रहते आ रहे हैं, अगर मुसल्मान नहीं भी हैं, तो पता ही क्या है, आपको ये साबित करना पड़ेगा, कि आप बंगला देश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से आएं, अब आप सोचिए, बिहार यूपी में रहने वाले लोग, ने अगर साबित आप नहीं कर पाएं, जो लोग भी साबित नहीं कर पाएं, वो लोग विदेशी घोशित हो जाएंगे, और मामला आप चौती उंगली से अब अंगूठे पे पहुंच जाएगा, अंगूठे तले दबने वाला, ये है डिटेंशन सेंटर, डिटेंशन सेंटर में बन रहे हैं, डिटेंशन सेंटर, जिस व्यक्ति के पुरुख है, पता नहीं कब से यहाँ पे रहते आ रहे होंगे, उसे अपनी ही मिट्टी में विदेशी बनाके डिटेंशन सेंटर में डालती है जाएगा, ये है खेल, शुरू होगा छोटी उंगली से, NPR से, और खत होगा कुछ लोगों के लिए, हो सकता है हजार में से एक लोग, हो सकता है हजार में से दो लोग, डिटेंशन सेंटर में डालती है, क्या ये चाहते हैं, अगर नहीं चाहते हैं, तो इसे रोकने का एक ही तरीका है, ये पांच उंगली का खेल कैसे रुकेगा, जैसे ही पहली उंगली मोर्दने की कोशिश हो आप पांचों उंगलियां कर लीजिये बंद, मुठी लीजिये कस और उठा दीजिये अपना हाद, विरोध करना होगा, यानि कि जब पहली उंगली उठे NPR बादी, NPR का पायकॉट करना होगा, पूरे देश में जो नागरिक्ता संशोधन के बारे में आंदोलन चल रहे हैं, उन सब ने मिलके कॉल दिया है, हम भारत के लोग, we the people of India, जो देश के 120 से ज्यादा संगठनों ने एक अठा होके बनाया है, सब ने कहा है कि NPR का बायकॉट करें, यानि कि जब आपके घर में कोई टीचर आए, कोई सरकारी करमचारी आए, N NPR का डेटा लेने, प्यार से बात किजी, इस से बुरा बात करने की जरूरत नहीं है, पानी पिलाएए, चाए पिलाएए, नमकीन भी खिलाएए, नमक क्हिलाना बहुत ज़रूर ली है, क्योंकि ये सम्मिधान का नमक खाते हैं, याद दिलाना है, के करमचारी इस देश के क करमचारियें किसी बार्टी के नहीं हैं, सब कुछ दीजे, प्यार से की दीजे, लेकिन कागज नहीं लिखवाएं, कागज में कोई सूचना नहीं देगी, क्योंकि एक बार सूचना दी, फिर मामला आपके हाथ से बाहर, कागज नहीं लिखवाएं, और अगर वो कहें कि ये तो कानून है आपको करना पड़ेगा, उन्हें प्यार से कहिए मास्टर जी, आपके बड़े इज़त करना, लेकिन क्या करें, माहत्मा गांदी की इज़त थोड़ा जादा करना, इस देश के राष्ट किता ने कहा था, कि अगर कोई असंबैधानिक, अन्याय पून कानून ह हमारा आधिकार ही नहीं है, हमारा कर्तब्वे भी है, हमारा हक भी है, हमारा फर्ज भी है, इसी रास्ते पे हमें चलना होगा, याद रखिये, हम सम्विधान बचाने नहीं, एक हात में तिरंगा, दूसरे में सम्विधान, मन में अहिंसा और जन गर्मान का गान, इसी रास् में हम नड़ेंगे और निश्चित जीड़ेंगे